हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है। आज हम बात करेंगे कल nifty 50 की एक्सपायरी पर क्या मोमेंटम हो सकता है, किस साइड के जाने के ट्रेंड दिखाई दे रहे हैं और कहां पे हमें मौके बन सकते हैं पैसा कमाने के। देखिए, आज मार्केट बेरिश हो चुका है और एक सपोर्ट था मार्केट में बाईस सात सौ पचास का, और मार्केट आज उसके नीचे क्लोजिंग किया है, लगभग 700 पे क्लोज किया है आज। तो चांसेस यही है कि मार्केट इस समय बेरिश है। अगर हम पहले इसी ट्रेंड की बात कर लें, क्योंकि जो कंटिन्यूएशन ट्रेंड है वो बेरिशनेस का है, तो पहले हम बेरिशनेस की बात कर लेते हैं, फिर अगर गल, गलत होते हैं तो एक अप ट्रेंड की भी बात कर लेंगे कि कहाँ पे हमें सावधानी रखनी चाहिए। मार्केट में बेरिशनेस तो कंफर्म है। यहाँ पे आपके सामने दो गैप सामने निकल के आ रहे हैं, एक गैप यहाँ पे बन रहा है और इसके जस्ट पहले एक गैप है और एक गैप यहाँ पे भी बन रहा है। तीन गैप आपके सामने दिखाई दे रहे हैं और ये तीनों ही गैप मार्केट में सपोर्ट का काम कर सकते हैं। तो कल का जो सबसे लोएस्ट सपोर्ट निकल के आ रहा है मार्केट में, वो निकल के आ रहा है बाईस चार सौ पचास के आसपास का लेवल, और ये जो कि करंट मार्केट प्राइस से देखा जाए तो लगभग कितने पॉइंट नीचे का है, 250 पॉइंट्स नीचे का है। ये करंट भाव से निकल के आ रहा है। अब देखना ये होगा कि कल की मार्केट की ओपनिंग ही कितनी गैप डाउन होती है, क्योंकि आज सेलिंग ज़्यादा देखने को मिली थी। अब सवाल उठता है, एक सपोर्ट यहाँ पे जिंदा है बाईस छः सौ पे, दूसरा एक सपोर्ट जिंदा है बाईस पाँच सौ पे, और ये कुछ लेवल्स भी हैं जहाँ पे हमें ट्रेड करने के मौके लग सकते हैं। कैसे? अगर मार्केट गैप डाउन होता है और बाईस छः सौ पे रुक के वापस जाने की कोशिश करे, अगर वापस जाने की कोशिश करता है मार्केट, तब हम एंट्री कर सकते हैं कॉल साइड में विद एस एल बाईस छः सौ। लेकिन अगर मार्केट किसी वजह से बाईस छः सौ को ब्रेक करके इसको एज अ रेजिस्टेंस बनाए, फिर नीचे गिरे, then entry कर सकते हैं विद एस एल बाईस छः सौ। क्लियर हो गया। अगर ये सपोर्ट ब्रेक हो जाता है तब हमें बाईस पाँच सौ के लेवल्स देखने पड़ेंगे, जिस इसकी वजह से ना हमें टारगेट भी मिल रहे हैं। देखा जाए तो अगर हम बाईस छः सौ पे एंट्री करते हैं तो हमारे जो टारगेट रहेंगे वो बाईस पाँच सौ रहेंगे। अगर हम बाईस पाँच सौ पर एंट्री करेंगे तो हमारे टारगेट होने चाहिए बाईस चार सौ पचास तक के। चार सौ पचास का कोई टारगेट उतना अच्छा नहीं है। सवाल यहाँ पे ये उठता है कि इतने सारे सपोर्ट होने पे क्या एंट्री पॉसिबल हो पाएगी, क्योंकि बार बार मार्केट टच करेगा, लौटेगा, टच करेगा, लौटेगा। तो मैं आपको एक सजेशन दूं, देखिए अगर मार्केट टच करके लौट रहा है, ठीक है, मान लेते हैं मार्केट ने इसको तोड़ा, ठीक है, और फिर लौट के थोड़ा और ऊपर चला गया, है ना। और ऊपर जाने के बाद जब वापस से नीचे गिरने लगे तो जो मैक्सिमम हाइट लिया है इसने, उसको आप एज अ एसएल यूज किया कीजिए। अब सवाल ये उठता है कि सर इन द मनी और आउट ऑफ द मनी किस में ट्रेड करें, तो मैं आपको पर्सनली सलाह दूं तो हमेशा ही इन द मनी में ट्रेड कीजिए, भले आप एक ही लॉट से ट्रेड कीजिए, कोई जरूरी नहीं है। मैं खुद बहुत ज़्यादा से ज़्यादा दस लॉट से ऊपर कभी नहीं रखता हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे पता है जब मैं गलत होऊंगा तो मेरा लॉस भी उसी हिसाब से होगा। आज भी मैंने दो ट्रेड ली थी और दोनों मैंने अपने टेलीग्राम पे शेयर की थी। पहले में मेरे को लॉस हुआ था, दूसरे में प्रॉफिट हुआ था। तो ओवरऑल द डे लाल में ही बंद हुआ था क्योंकि पहले का लाल ज़्यादा था, दूसरे में थोड़ा कवर हुआ था और पूरा कवर नहीं हो पाया था। तो सीधी सी चीज़ है कि गलतियां होंगी, लेकिन सवाल है क्या गलती इतनी बड़ी तो नहीं हो रही है कि हम उसको बेयर ना कर पाएं, ठीक है। तो उस गलती से के लिए भी तैयार रहिए आप। तो इसलिए लॉट साइज कम रखिए but in the money trade कीजिए। उसका क्या फ़ायदा होता है? उसका फ़ायदा ये होता है कि जब मार्केट मान लेते हैं बीच में फ्लक्चुएट करेगा ना, यहाँ पे रहेगा, तब आपका प्रीमियम डीके का लॉस नहीं होगा, क्योंकि कल एक्सपायरी है, कल पैसा जीरो हो जाएगा, ठीक। ये एक ट्रेड बनती है डाउन साइड की। तो डाउन साइड के लिए कौन कौन से लेवल हमने आपके सामने रखे हैं? नंबर एक 600, नंबर दो 500 और नंबर तीन 450। मेरे को 450 तक मार्केट जाता हुआ दिखाई दे सकता है, मुझे ऐसा लग रहा है पर्सनली। बाकी तो कल पता चलेगा 10-11 बजे तक कि मार्केट वीक है कि स्ट्रेंथ है मार्केट में। और अगर आप मेरे टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। दूसरी बात, किसी वजह से किसी वजह से मार्केट जिस पॉइंट पर है उस पॉइंट पर ही ओपन हो जाए या हल्का सा ऊपर हरे में ओपन हो जाए, तब क्या हमें बेरिश रहना चाहिए? नहीं रहना चाहिए। क्यों? देखिए, हम आप पूरा भारत इस समय बेरिश है क्योंकि उसको लग रहा है इलेक्शंस के पहले मार्केट गिर जाएगा। कल बृहस्पतिवार है, फिर शुक्रवार है, फ्राइडे और फिर मंडे। समझ रहे हैं बात को? तो मार्केट गिरना चाहिए, आप खुद सोचिए। अगर किसी का फायदा होगा तो कब होगा? जब मार्केट रोक के रखे वो। और मार्केट अगर रोक के रखता है तो एक पॉसिबिलिटी यहाँ पे हो सकती है कि जो रेजिस्टेंस है बाईस सात सौ पचास, मार्केट इसी के आसपास ही रुक जाए। ये भी एक पॉसिबिलिटी मार्केट में कल बन सकती है, क्योंकि अगर यहां से गिरावट आती है मार्केट के अंदर, समझने की कोशिश कीजिएगा जरा सा। देखिए, जो सपोर्ट है वो 600 पे है, अगर मार्केट गिरा तो इस लाइन के सारे लोग एग्जिट हो जाएंगे। और ये जो थे ये कौन थे? ये मार्केट के पुट राइटर्स थे जो आगे बढ़ बढ़ के पुट बेचे थे, जिसकी वजह से मार्केट ऊपर गया था, ठीक है। तो उन सभी को एग्जिट करना पड़ेगा, उन सभी को लॉस होने लगेगा इस पॉइंट के बाद से। और जैसे ही उनको लॉस होने लगेगा वो अपनी पोजीशन एग्जिट करेंगे और मार्केट और तेजी से फॉल हो जाएगा फिर।
और जब मार्केट और तेजी से फॉल होने लगेगा तो यहाँ पे जिन लोगों ने शॉर्ट किया था उनको प्रॉफिट होने लगेगा, फिर वो और नीचे गिराने की कोशिश करेंगे, जिसकी वजह से मार्केट हो सकता है अनकंट्रोल हो जाए, तो शायद ऐसा ना हो, तो इसलिए ध्यान रखिएगा थोड़ा सा मार्केट में। और एक बात और मैं आपके सामने हाईलाइट करना चाहूँगा, आज थोड़ा सा राउंडिंग टॉप बना है और राउंडिंग टॉप के बाद जब गैप डाउन होता है तो एक बेरिशनेस का सिंबल होता है। अब यहाँ पे मार्केट क्या दिखाता है वो हमें और आपको नहीं पता है, वो तो कल ही पता चलेगा कि मार्केट में क्या निकल के आ रहा है, स्ट्रेंथ है कि वीकनेस, वीकनेस है, ये कल ही पता चल पाएगा। आप इन पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा और इन्हीं के बेसिस पे ट्रेड करिएगा। अगर मार्केट वहीं पे ओपन होता है जहां पे है तो वेट कीजिएगा, ट्रेड मत कीजिएगा। जब तक मार्केट इन दोनों लाइंस के बीच में घूमेगा तब तक आप ट्रेड के पीछे जाएंगे तो गारंटी है आपका लॉस हो जाएगा, क्योंकि प्रीमियम बहुत ज़्यादा रहेगा, आप प्रीमियम में फंस सकते हैं। हाँ, अगर मार्केट ऊपर गया, रेजिस्टेंस का सम्मान करके लौटेगा तो एक छोटी सी ट्रेड बनेगी। टारगेट आपके डाउन साइड के 600 तक के होने चाहिए, बट जहां पे आपको एग्जिट मिल जाए वहीं पे आप प्रॉफिट बुक करिए अपना। चलिए, आई होप आपको ये कंटेंट समझ में आ गया होगा और ये लेवल्स भी। अगर कोई आपका डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको किसी पर्टिकुलर शेयर पे आ, अपना मेरा व्यू जानना है तो आप कमेंट करिए, मैं देखता हूँ उसको। चलिए, इसी के साथ सेवा समाप्त करेंगे। जय श्री राम।